जापान के स्लिम ने वो करके दिखाया जो चंद्रयान तीन भी नहीं कर पाया। चाँद की सर्दी वाली लंबी रात सरवाइव कर गया। भारतीय वायुसेना को बीडीएल कंपनी ने एस्ट्रा बीवीआर मिसाइल की पहली खेप दे दी है। इस मिसाइल की स्पीड और निशाना इतना सटीक है कि ये लोकेशन बदल रहे दुश्मन को भी मौत दे देती है। हवा से हवा में मार करने वाली इस मिसाइल से चीन और पाकिस्तान की हालत खराब है। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड बीडीएल ने भारतीय वायुसेना को एस्ट्रा वराम की पहली खेप सौंप दी है। अस्त्र missile beyond visual range air to air missile है, यानी जहाँ किसी फाइटर जेट या अटैक हेलीकॉप्टर का पायलट नहीं देख सकता, वहाँ भी यह मिसाइल एकदम सटीक हमला करती है। हाल ही में तेजस फाइटर जेट से इसकी फायरिंग की गई थी। तेजस फाइटर जेट ने बीस हजार फीट की ऊंचाई से मिसाइल दागी, जो टारगेट पर सटीकता से लगी। इस मिसाइल का अगला वेरिएंट एम के दो भी ट्रायल फेज में है। यह लंबी दूरी की मिसाइल होगी। फिलहाल अस्त्र एम के एक को सेना में शामिल किया जाएगा। वायुसेना इस मिसाइल के परफॉर्मेंस से संतुष्ट है। 200 मिसाइलों का ऑर्डर हो सकता है। डॉट अस्त्र मिसाइल की ताकत की गूंज एशिया में फैल चुकी है। इसमें ऑप्टिकल प्रॉक्सिमिटी फ्यूज लगा है, यानी यह मिसाइल टारगेट पर नजर रखती है। वह कितना भी दाएँ बाएँ हो, उससे टकराकर फट जाती है। इसका वजन एक सौ चौवन किलोग्राम है। लंबाई बारह दशमलव छह फीट है। व्यास सात इंच है। सबसे शानदार है इसकी घातक स्पीड। अस्त्र मिसाइल में हाई एक्सप्लोसिव या प्रीफ्रैगमेंटेड एचएमएक्स हथियार लगा सकते हैं। यह अपने साथ 15 केजी का हथियार ले जा सकती है। इसकी रेंज 160 किलोमीटर है। यह अधिकतम छियासठ हजार फीट की ऊंचाई तक जा सकती है। यह पाँच हजार पाँच सौ छप्पन दशमलव छह किलोमीटर घंटा की रफ्तार से दुश्मन की ओर जाती है। इन विमानों में लगाई गई है ये मिसाइल। इसकी खास बात यह है कि इसे टारगेट की ओर छोड़ने के बाद बीच हवा में इसकी दिशा को बदला जा सकता है, क्योंकि यह fibre optic gyro based inertial navigation system पर चलती है। इस मिसाइल के पहले वेरिएंट को मिग उनतीस यूपीजी, मिग उनतीस के, सुखोई सू तीस एम के आई, तेजस एम के डॉट एक एक में लगाया गया है। मिसाइल को लेकर भविष्य की ये तैयारी। भविष्य में इस मिसाइल को तेजस एम के दो, A M C A, टेडबीएफ फाइटर जेट्स में भी लगाया जाएगा। भारतीय वायुसेना पुरानी माइका मिसाइल की जगह स्वदेशी अस्त्र पर भरोसा जता चुकी है। अस्त्र मिसाइल को डीआरडीओ ने डिजाइन किया है।
बियॉन्ड विजुअल रेंज यानी जो टारगेट नज़रों से नहीं दिखते, उन्हें मार गिराने में यह मिसाइल काम आती है। ऐसी मिसाइलें फाइटर जेट को स्टैंड ऑफ रेंज प्रदान करते हैं। स्टैंड ऑफ रेंज का मतलब होता है कि दुश्मन की तरफ मिसाइल फायर करके खुद उसके हमले से बचने के लिए सही समय मिल जाता है। एम के दो के बाद एम के तीन बनाई जाएगी जिसकी रेंज 350 किलोमीटर होगी। यानी इतने अलग अलग रेंज और वेरिएंट्स के साथ जब भारतीय फाइटर जेट सीमा या युद्ध क्षेत्र पर जाएंगे तो उनकी गर्जना सुनकर ही दुश्मन की हालत खराब हो जाएगी।